इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अलाउ ट्रैकिंग क्या होता है आपके iPhone में, इसे ऑन या ऑफ करने से होता क्या है। देखिए, अगर आप iPhone में किसी भी ऐप्स में जाएंगे, ऐप्स की सेटिंग में जाएंगे, Instagram में, फेसबुक में, किसी भी एप्लीकेशन में जाएंगे, तो यहाँ पर आपको अलाउ ट्रैकिंग का ऑप्शन दिखता है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा अलाउ ट्रैकिंग का। अब जैसे ही आप अलाउ कर देंगे, जिस भी ऐप का आप अलाउ करते हैं, तो उस ऐप में जो भी आप करते हैं, जैसे किस तरीके की वीडियोस देखते हैं उस ऐप में, क्या करते हैं उस ऐप में, वो चीज़ ट्रैक कर पाएंगी और उसी तरीके की एड्स आपको वो कंपनीज दिखाएंगी या फिर आपकी ट्रैकिंग हिस्ट्री थर्ड पार्टी को बेच देंगी। ठीक है, तो हम iPhone यूज़ करते हैं, हम लोग ट्रैकिंग से बचने के लिए ही iPhone ज़्यादा यूज़ करते हैं, सिक्योरिटी के लिए। तो आप लोग अलाउ ट्रैकिंग को कभी भी ऑन ना करें, इसे ऑफ करें। इससे आपका डेटा सिक्योर रहेगा, कोई भी थर्ड पार्टी कंपनी के पास आपका डेटा नहीं जा पाएगा। ठीक है।